दोस्तो न्यू मोबाइल गेम की सिरीज के अंदर आज की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है जिसमें आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोंग लिए टॉप 10 बेस्ट न्यू एंड्रोड गेम्स लेके आए हूं और इन सारे न्यू गेम्स के अंदर आपको हाई क्वालिटी के ग्राफिक के साथ साथ अलग लगत रहके गेम्स देखने को मिलेंगे जिनमें आपको फर्स परशेंट शूटर से लेकर उपन वर्ल्ड गेम्स देखने को मिलने वाले हैं तो दोस्तो इन ही मज़िदा ने गेम्स के बारे में जानने से पहले आप फड़ आफे इस वीडियो को लाइक वा चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इन सारे गेम्स की डाउनलोड लिंक भी आपको डिस्रिप्शन बॉक्स में मिलने वाली है जहां से आप इन सारे गेम्स को आसानी से अपने मॉइल डिवाइस पर डाउनलोड कर सकोगे तो गाइस बिना देरिके चले इसमेदा टॉप 10 बेस्ट न्यू एंडुट गेम्स की वीडियो को स्टार्ट करते हो देखते हैं आपको इनमेंसे कौन सा गेम्स पसंद आता है गाइस वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं वार्शिप वारफेर 2 गेम से दोस्तो वार्शिप वारफेर 2 गेमें काफी ज़्यदा हाई क्वालिटी के अंदर अनला बैटल सिप फाइटिंग गेम है और इस गेम के अंदर आपको नेवीज की अलगलग तरह की सिप्स का इस्तेमाल करके रियल टाइम के अंदर रियल पैर के साथ फाइट करनी पड़ेगी जिसमें आप अलगलग कंट्रीज के वार्शिप का इस्तेमाल करके एनिमी से फाइट कर सकते हो और हर shift के अंदर आपको यूनिक तरह के weapons देखने को मिल जाते हैं जिसमें आपको destroyer से लेका submarine जैसे अलग-लग तरह की vehicle का इस्तिमाल करके एनिमीज के साथ fight करना पड़ेगा तो दोस्तो overall बात वो तो Warship Warfare 2 गेम एक high quality के अंदर आना आला online fighting game है जिसका size 800 MB तक है और completely online game होने से इस game को आप अपने दोस्तों के साथ मिलकर भी खेल सकते हो साथी साथ इस game की download link भी description box में दी गई है जहां से आप इस game को अपने mobile device पर download कर पाओगे Guys वीडियो को आगे बढ़ाते हो और अगले game का नाम है Dark and Darker Mobile दोस्तों Dark and Darker mobile game भी एक high quality के अंदर आनला online multiplayer fighting game है और इस game के अंदर आपको हलका फुलका बैटर रोयल गेम का जैसा similar gameplay देखने को मिलता है क्योंकि इसमें आपको एक arena के अंदर अपने friend के साथ एक team बना कर real time के अंदर real play के साथ fight करनी पड़ीगी जिसमें आपको अपने opponent team को हराने के साथ साथ बहुत सारे monsters और demons को हरा के इस game के अंदर battle को win करनी पड़ती है एक high quality के अंदर रानला online multiplayer fighting game है जिसका site 2gb तक है और completely online game होनी की वज़े से इस game को आप अपने दोस्तों के साथ मिलकर भी एक साथ खेल सकते हो तो दोस्तों अगर आपको एक पसंद आया तो description box में इस game की भी link दी गई है जहांसे आप इस game को अपने mobile device पर डाउंलोड कर सकत हो जाइस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और अगले game का नाम है home run class 2 दोस्तों home run class 2 एक real time baseball game है जिसमें आपको real player के साथ baseball खेलनी परती है और अपने opponent को हराने के लिए इस game के अंदर आपको अपने opponent से ज्यादा home run मारने परते हैं और जाते से ज्यादा home run मारने के लिए इ इस से आप आसानी से home runs बना सकते हो मगर online game होनी की वह से इस game के अंदर आपको real player के साथ इस game को खेलना पड़ता है जिसमें आप अपने दोस्त को भी invite कर सकते हो तो दोस्तों overall बात वो तो home run class 2 game एक high quality के अंदर आनला baseball game है जिसका चाहिए 900 MP तक होने के साथ इस game में आपको काफी high quality के 3D graphics देखने को मिल जाते हैं साथ ही साथ इस game के download link भी आपको description box में देखने को मिल जाएगी जहांशा आप इस game को अपने mobile device पर download करके खेल सकते हो गैस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और अगले game का नाम है rumble club दोस्तों rumble club game भी एक fast pace battle arena game है जिसके अंदर आपको real time के अंदर एक arena के अंदर अलग-लग तरह के player के साथ fight तो करने ही पड़ेगी और अपने opponent के साथ fight करने के अलावा इस arena में आपको different type के weapon के साथ साथ करने के लिए कर सकते हो साथ ही साथ इसका gameplay आपको हलका फुलका battle royale game का जैसा भी लग सकता है क्योंकि time to time इस game के arena छोटा होते रहेगा और आपको real time के अंदर real player के साथ इस game में survive करना पड़ेगा और last तक survive करके आप इस game को win कर सकते हो तो दोस्तों overall बात रो तो rumble club game में ए आनला real time arena fighting game है जिसका site 200 MB तक होने के साथ इस game को आप description box में देगे लिंक से आसानीश अपनी mobile device पर download करके खेल सकते हो गाइस वीडियो में आगे बढ़ते हो और अगले गेम का नाव मैं subway server city दोस्तों subway server city गेम एक high quality के अंदर endless running game है जो survey server का ही नया वर्जिन गेम है और इस गेम के अंदर आपको इंडले से ज्यादा स्कोर करना पड़ता है और इस गेम के अंदर आपका काम ज्यादा से ज्यादा लिंक भी description box में दी गही है जहां से अब इस गेम को आसानी से अपने mobile device पर डाउनौट करके offline खेल सकते हो वीडियो में आगे बढ़ते हो अगले गेम का नाव है temple run legend दोस्तो temple run legend गेम भी एक endless running game है और यह गेम temple run का ही new version game है जिसमें आपको इंप्रूफ गेम प्ले से लेकर इंप्रूफ ग्राफिक देखने को मिल जाएंगे साथी साथ इसमें भी आपको अलग-लग तरह के obstacles को avoid करके जाए से ज्यादा score बनाना पड़ेगा और जाए से ज्यादा score बना के आप इस गेम के अंदेर नहीनी तरह की skin भी unlock कर सकते हो तो दोस्तों और बात रो तो temple run game एक हाई quality के अंदर आनला endless running game है और अगर आपको भी अपने mobile device के उपर और endless running टैप के गेम्स केलना काफी ज्यादा पसंद है तो आप जरूर से इस गेम को अपने mobile device पर ट्राइब कर सकते हो इसके अलावा इस गेम की डाउनलोड लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है जहांसे आप इस गेम को आसानी से अपने mobile device पर डाउनलोड करक देखने को मिल जाता है और तो इस गेम मैं आपको रियल ताइम के अंदर रियरेग वैयर के साथ वाइड दो करने को मिलेगा ही शाथी साथ आप अलगलग तरे के वैपन जैसे शॉट गन मचीन ग जैसे बहुत सारे वैपन का इस्तिमाल के अंदर कर सकते हो और इन सारे औलाइन गेम है जिसका साइज 600 MB तक है और इस गेम की डाउनलोड लिंग भी आपको डिस्क्रेशन बॉक्स में मिल जाएगी जहांसे आप इस गेम को आसानी से अपने मोबाइल डिवाइस पर डाउड करके खेल सकते हो गयस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और अगले गेम का नाम है तकासी निंजा वारियर रीमेक दोस्तो तकाशी निजा वारियर रीमेक गेम एक high quality के अंदर आना निजा फाइटिंग गेम है जिसमें आपका करेक्टर एक निजा का होगा और आपको इस गेम के open world map के अंदर अलग-लग तरह के warrior के साथ fight तो करने को मिले गा ही साथी साथ इसमें आपको boss battle के अलावा other side missions भी complete करने को मिल जाते हैं जिससे आप इस game के अंदर अपने character की skills और weapon को भी upgrade कर सकते हो तो guys overall बात करें तो तकाशी निजा warrior remake गेम एक high quality के अंदर आना अला fighting game होने वाला है जिसका size cable 100 MB तक है और 100 MB में आपको बहुत ही अच्छे 3D graphics इस game के अंदर देखने को मिलने वाले हैं साथी साथ इस game की download link भी आपको description box में मिल जाएगी जहां से आप इस game को आसानी से पर mobile device पर download करके खेल सकते हो गाइस वीडियो में आगे बढ़ते हो और अगले game का नाम है metal slug दोस्तों metal slug game बे एक भी high quality के अंदर आना अला fast based arcade style का shooting game है जिसमें आपका character एक soldier का होगा और आपको fast based के अंदर अपने enemies को destroy करना परता है और enemies के साथ fight करने के लिए इस game के अंदर आपको नहीं नी त्रेकी weapon के सासर बहुती शानदार और machine का इस्तेमाल करने को मिल जाएगा जिनका इस्तेमाल करके आप रोबोर्ट से लेकर अपने opponent को आसानी से destroy कर सकते हो इसके अलावा बहुती ज़्यादा fast based गेम होनी की वएसे इसमा आपको बहुती शानदा gameplay experience पर देखने को मिलने वाला है तो दोस्तों overall बात वो तो metal slug game एक high quality के अंदर आनला fast based shooting game है जिसका site 2.5 GB तक है और completely online game होनी की वेसे आपको इस game को खेलने के लिए internet connection की ज़रत पड़ेगी इसके अलावा इस game की download link भी आपको description box में मिलने वाली है जहांसे आप इस game को असानी से अपने mobile device पर download करके खेल सकते हो तो guys वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आज के आकरियो number one game का नाम है Delta Force Hawk Ops दोस्तों ये एक online first person shooting fast based multiplayer game है जिसमें आपको एक काफी high quality के अंदर open world area में अलग अलग तरह के enemies के साथ fight करने को मिल जाएगा और online game होनी की वैसे इस game में आप अपने दोस्तों को invite करके एक team बना कर भी इस game को खेल सकते हो और तोर इस game के अंदर आपको battle royale mode के अलावा, domination, death match जैसे अलग अलग तरह के gameplay modes खेलने को मिलने वाले हैं जो PC game का ही mobile version game है, साथी साथ इसमा आपको काफी अच्छे नएने तरह के weapon और gadget इस्तिमाल करने को मिल जाएंगे जिनका इस्तिमाल करके आप अपने enemies को destroy कर सकते हो तो दोस्तों overall बात वो तो Delta Force Hawk Ops game एक high quality के अंदर आनला first-person shooting game है, जिसका side 3.2 GB तक होने वाला है और इस game को खेलने के लिए आप इस game की website पर जाकर अपनी रेइस्टर कर सकते हो, जिससे ये game release होते ही, आप आसानिस अपने mobile device पर इस game को खेल पाओगे तो guys, यह थे top 10 best new mobile game जिनने आपको जरूर से अपने mobile device पर खेलना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो फटा फट इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कैमेर करकर जरूर बताएगा कि आपको इनमेंसे कौन सा game पसंद आया मैं मिलता हूं नेक्स वीडियो में, ओके गाइस, बाबाई